नमस्कार, मैं साक्षी, MNS News Live में आप सभी दर्शकों का स्वागत हैं खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर आज की हेड्लाइन्स पर बिहार सड़क हाथसे में तीन शर्दालों की मौन, अठरा घायल सुरोशा बलों ने मारे छे आतंकी, ऑपरेशन जारी इस सुन्दरी ने बढ़ाया प्रदेश का नाव, अब खबरे विस्तार से तीवान जिले में भीशन सड़क हाथसा हुआ इस हाथसे में कार्थिक पूर्णिमा के मोके पर गंगाचनान करने जा रहे शर्दालों से भरे ट्रक्टर ने जोरदा टकर माली हाथसे में तीन लोगों की मोथ हो गई, करीब 20 लोग घायल हो गए वही चालक गाड़ी समेथ मोके से फरार हो गया सभी घायलों को इलाज के लिए सदर अस्पताल ले जाया गया जम्मू कश्मिर के अनत नाग में आतंकियों और सुर्खशाबलों के बीच हुई मुडबेड में छे आतंकी मारे गई, आपरेशन जारी है यहाँ एंकाउंटर सेकी पोरा के बीच बहेरा में जारी है सेना ने भारी मात्रा में गोला बारूद बरामत किये इस एंकाउंटर की पूरी जानकारी मिलनी अभी बाकी है तमाम बंदिशों को पार कर उसने अपने सपनों की उड़ान पाई इस सुंदरी ने इतियास रजडागा पहली बार ऐसा हुआ है कि 36 गड़की किसी लड़की ने एक साथ इतने खिताब जीते हुँ राइज जानी की रुबीना ने एलिट मिस इंडिया प्रतियोगिता में तीन खिताब हासिल कर प्रदेश का मान बढ़ाया खबरों में आज के लिए इतना ही MLS News Live देखने के लिए आज ही प्लेस्टर से MLS इंदी आप डाउनलोड करें और हमारे जानी को सब्स्राइब करें धन्यवाद